Assalamu alaikum students, how are you? Hope so you are fine. Today is our lecture number 1, chapter number 4. The topic that we study about today is the other living things. तो जैसा कि हमने पहले से पढ़ा ह्यूमंस के अबाउट, ह्यूमंस की बॉडी के अबाउट, उसके बाद हमने पढ़ा एनिमल्स के अबाउट, ठीक है। नेक्स्ट हमने चैप्टर देखा प्लांट्स के अबाउट। तो आज हम पढ़ेंगे कि एनिमल्स के अलावा, ह्यूमंस के अलावा, प्लांट्स के अलावा और भी लिविंग थिंग्स हैं, ठीक है, जिनके बारे में आज हम स्टडी करेंगे। दिस इज़ लुइस पास्चर, जिसने जो है इसके अलावा जो लिविंग थिंग्स हैं उनको स्टडी किया था, ठीक है। इसने कहा है there are few living things that are not animals और प्लांट्स के इसके अलावा भी कुछ एनिमल्स हैं जो ना कि प्लांट्स में आते हैं और ना ही एनिमल्स में आते हैं, ठीक है। पिक्चर देखें लुइस पास्चर की, ये क्या है, ये फ्रांस में रहता था नाइनटीन सेंचुरी में और ये फेमस साइंटिस्ट है। इसने कहा है nice to meet you all, कि आपसे मिलकर अच्छा लगा। Let me tell about fungi, bacteria and protist के एनिमल्स और प्लांट्स के अलावा हम आज स्टडी करेंगे बैक्टीरिया क्या है, प्रोटिस्ट क्या है और फंजाई क्या है। तो सबसे पहले हम देखते हैं फंजाई को। साइंटिस्ट ने देखा जाए तो स्टडी की थी, तो उसने कहा सबसे पहले इसको रखा ग्रुप प्लांट्स में, ठीक है। इसने क्लासीफाई किया कि फंजाई जो है ये भी प्लांट्स में आती है, लेकिन फिर साइंटिस्ट ने इसके ऊपर काम करना शुरू किया तो उनको रियलाइज़ हुआ कि ये प्लांट्स नहीं है, क्योंकि प्लांट्स की अगर हम एक करेक्टर देखें तो अपनी खुराक, अपनी फूड जो है वो खुद प्रिपेयर करते हैं, लेकिन फंजाई जो है अपनी फूड खुद प्रिपेयर नहीं कर सकती। तो इसलिए उनको रियलाइज़ हुआ कि इसका एक सेपरेट किंगडम है, ठीक है। ये पिक्चर देखें, ये जो आप देखते हैं नहरों में देखें जो ग्रीन ग्रीन उसके ऊपर पानी के ऊपर आ जाता है तो उसको हम फंजाई बोलते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि ऐसा कौन सा डिफरेंस है फंजाई में और प्लांट्स में जिसकी बेस पे इनको अलग रखा गया। देखा जाए प्लांट्स में तो प्लांट्स की स्टेम जिसे हम तना भी बोलते हैं, लीव्स पत्ते होते हैं और रूट्स होते हैं। अगर फंजाई की बात की जाए तो इनके बॉडी में ना ही स्टेम होती है, ना ही लीव्स होते हैं और ना ही रूट्स होते हैं। उसके अलावा प्लांट्स के अंदर फ्लावर्स होते हैं, लेकिन फंजाई के अंदर फ्लावर्स नहीं होते। प्लांट्स का जो मेन करेक्टर है कि वो अपनी फूड को खुद प्रिपेयर करते हैं, जबकि फंजाई जो है अपनी फूड को प्रिपेयर नहीं कर सकती। तो ये वाले करेक्टर्स हैं जिनकी बेस पे फंजाई को प्लांट से डिफरेंट रखा गया। नेक्स्ट हम इस, इसके और करेक्टर्स पढ़ते हैं कि अगर ये अपनी खुद फूड जो है वो खुद प्रिपेयर नहीं कर सकते तो किस तरह ये फूड को इनटेक करते हैं, किस तरह ये लेते हैं, कहाँ से ये लेते हैं।
इसकी जो एक चीज़ कॉमन है प्लांट्स के साथ, ये कि ये कुछ प्लांट्स भी हैं वो स्पोर्स के ज़रिए रिप्रोडक्शन करते हैं। तो फंजाई जो है ये भी स्पोर्स के ज़रिए रिप्रोडक्शन करती है। तो ये चीज़ इनकी कॉमन थी, जिसकी वजह से ये पहले जो साइंटिस्ट ने इसको डिस्क्राइब किया है कि ये प्लांट ही है, लेकिन फिर बाद में जब इसके करेक्टर्स की स्टडी की तो इट्स तो इन्होंने साइंटिस्ट को रियलाइज़ हुआ कि ये फंजाई प्लांट में नहीं आती। ठीक है, ये प्लांट जो है हमने अभी बात की कि ये अनएबल हैं, ये अपनी फ़ूड को प्रिपेयर नहीं कर सकते, इन ये अपनी फ़ूड को फाइंड करते हैं। किस तरह फाइंड करते हैं कि ये अपनी बॉडी को अटैच कर देते हैं लिविंग थिंग के साथ। ठीक है, लिविंग थिंग्स के साथ, उनके सेल्स के साथ ये अटैच हो जाते हैं और फिर वहाँ से नरिशमेंट, वहाँ से न्यूट्रिएंट्स को इनटेक करते हैं। कुछ फंजाई है जो एनिमल्स के साथ अटैच होती है, कुछ प्लांट्स के साथ अटैच हो जाती है और कुछ एनिमल्स के साथ अटैच हो जाती है, ह्यूमंस के साथ भी हो जाती हैं। फॉर एग्जांपल, अगर आप अपनी बॉडी को अच्छी तरह से वॉश नहीं करोगे तो आपको कुछ टाइम बाद रियलाइज़ होगा कि आपकी बॉडी इची है, मतलब एक नमी सी है आपकी बॉडी के अंदर। ठीक है, ये पिक्चर में देखें तो हमारी बॉडी रेड रेड फील होना शुरू हो जाती है। तो ये जो है हमारी बॉडी पे फंगस का अटैच होता है जब हम प्रॉपरली अपनी बॉडी को वॉश नहीं करते। ठीक है, कुछ फंजाई जो है वो प्लांट्स के साथ भी अटैच होती है, जिसमें आ जाते हैं मशरूम्स और टोडस्टूल्स। ठीक है, ये क्या करते हैं कि ये प्लांट्स के बेस के साथ अटैच हो जाते हैं और वहाँ से जो सेल्स के साथ ये अटैच हुए हैं, देखिए प्लांट की बेस के साथ ये रूट्स के साथ ये अटैच है, तो यहाँ से क्या करेंगे, ये नरिशमेंट लेंगे। ठीक है, खुद तो ये फूड प्रिपेयर नहीं कर सकते, इसलिए ये लिविंग थिंग के साथ, प्लांट्स के साथ अटैच हो जाते हैं। ठीक है, समझ आ गई आपको ये टॉपिक? ईजी था। ठीक है, आप अपने बुक से केयरफुली से रीड करना है और इसके अबाउट जो टॉपिक क्वेश्चन है वो लर्न करने हैं। Thank you.